hello student, आप सबका Dangi Academy पर स्वागत है। इससे पहले आप matter in our surroundings का एक वीडियो लेक्चर देख चुके हैं। यदि आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो Dangi Academy की प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को देखिए ताकि आपको ये वीडियो ज़्यादा अच्छे से समझ में आ सके। इससे पहले हम देख चुके हैं कि matter क्या होता है, matter किस किस से मिलकर कंसिस्ट होता है, matter का नेचर किस टाइप का होता है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम देखने वाले हैं characteristics of particle of matter. तो स्टार्ट करते हैं हम हमारा आज का वीडियो। तो इसकी क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, इससे पहले के वीडियो में ही आपने देखा होगा तो थोड़ा बहुत तो आपको समझ में आ चुका होगा। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो Dangi Academy की प्लेलिस्ट में जाकर पहले उस वीडियो को देख लीजिए ताकि ये आपको ज़्यादा बेटर समझ में आ सके। तो फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं। The particle of matter are very very small, यानी कि matter जिन भी पार्टिकल से मिलकर कंसिस्ट हुआ है या बना है वो बहुत छोटे होते हैं। The particles of matter have space between them, यानी कि जो पार्टिकल्स होते हैं matter के उनके बीच में थोड़ा बहुत स्पेस होता है, जिसे कि आपको दिख रहा होगा इस टाइप से। The particles of matter are constantly moving. अभी इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर में हमने देखा था पोटेशियम परमैंगनेट के सॉल्यूशन प्रिपेयर किया था या शुगर सॉल्यूशन के थ्रू कि पार्टिकल्स हमेशा मूव करते रहते हैं या मोशन के फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। The particles of matter attract each other, यानी matter के पार्टिकल्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। इसी की वजह से कोई भी सब्सटेंस या तो सॉलिड नेचर में प्रेजेंट है या लिक्विड है, इसी की वजह से होता है। तो ये इससे पहले हम एक्सपेरिमेंट देख चुके हैं और एग्जाम्पल्स हम देख लेते हैं, जैसे पोटेशियम परमैंगनेट का हमने देखा, शुगर वाटर देखा, इसके अलावा आपने अगरबत्ती या इंसेंस स्टिक जिसको हम कहते हैं वो देखा होगा। आपकी लेबोरेटरी में आपने देखा होगा कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन प्रिपेयर किया होगा, चॉक पीस, चॉक का टुकड़ा आपने देखा होगा, आइस, आयरन, ये सभी आपने देखे ही होंगे। तो फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स को हम प्रूफ करने के लिए एक और एक्सपेरिमेंट देख लेते हैं। The particles of matter are very very small. देखिए आपको यहाँ पर नीचे एक पिक्चर या एक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा होगा। इसमें एक सॉल्यूशन प्रिपेयर किया हुआ है, पोटेशियम परमैंगनेट का सॉल्यूशन। तो इस एग्जाम्पल के थ्रू हम समझ लेते हैं कि the very very small size of particles of matter can be shown. इसमें क्या किया गया है आपको कि टू और three small crystal of potassium permanganate, उसको हंड्रेड मिलीलीटर में दो या तीन छोटे छोटे क्रिस्टल लेना है आपको, उसको हंड्रेड एम एल वाटर में डिज़ोल्व करना है। तो आपने एक बीकर ले लिया है। पोटेशियम परमैंगनेट के जो क्रिस्टल होते हैं वो पर्पल कलर के होते हैं, डीप पर्पल कलर के। हमें एक सॉल्यूशन प्रिपेयर कर में हमने 100 एम एल वाटर फिल किया, उसमें थोड़ा सा क्रिस्टल डाला है पोटेशियम परमैंगनेट का, वो धीरे धीरे डिज़ोल्व होगा, पूरा सॉल्यूशन आपको डीप पर्पल कलर का दिखाई देगा। इस सॉल्यूशन में से आपको मेजरिंग सिलेंडर की हेल्प से 10 M L solution take out करना है और सेकेंड बीकर में डालना है। अब 10 एम एल के अंदर आपको 90 एम एल वाटर डाल देना है, यानी आपको फिर से 100 एम एल सॉल्यूशन प्रिपेयर करना है। यही कंडीशन बार बार आपको रिपीट करनी है। फिर इसमें से आपको 10 एम एल इसमें 90 एम एल वाटर ऐड करना है, फिर 10 एम एल इसके अंदर 90 एम एल वाटर, फिर 10 एम एल इस बीकर के अंदर 90 एम एल वाटर। लास्ट तक यही प्रोसेस आपको बार बार रिपीट करना है। तो लास्ट में आप देखेंगे कि जो सॉल्यूशन प्रिपेयर हो रहा है वो धीरे धीरे डाइल्यूट होता जाएगा, यानी उसके अंदर सॉल्यूट की सॉल्यूट का अमाउंट कम होता जाएगा और उसका जो कलर है वो भी लाइट आपको मिलता जाएगा। धीरे धीरे वो लाइट कलर होता जाएगा। देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा इस पिक्चर में, तो वो बहुत लाइट पिंक कलर का सॉल्यूशन आपको मिलेगा। तो इस पूरे प्रैक्टिकल्स या एक्सपेरिमेंट से क्या कंक्लूजन निकलता है कि पोटेशियम परमैंगनेट के क्रिस्टल बहुत ही छोटे-छोटे मिलियंस ऑफ स्मॉल पार्टिकल से मिलकर बने हैं और वो स्प्रेड हो रहे हैं, पूरे जो आपने सॉल्यूशन प्रिपेयर किया उसमें स्प्रेड हो रहे हैं और धीरे-धीरे उस सॉल्यूशन को कलर प्रोवाइड करा रहे हैं। लेकिन जैसे-जैसे उसकी क्वांटिटी कम होती जाएगी, वाटर का अमाउंट ज़्यादा होता जाएगा, सॉल्यूशन डाइल्यूट होता जाएगा और आपको कलर भी कैसा मिलता जाएगा, धीरे-धीरे लाइटर कलर उसका आपको मिलेगा। तो ये प्रूफ करता है कि पार्टिकल्स बहुत छोटे होते हैं, वेरी वेरी स्मॉल। दूसरा देख लेते हैं हम, दूसरा characteristics, the particle of matter have space between them. देखिए आप यहाँ पर पिक्चर आपको दिखाई दे रही है, इसके अंदर भी क्या किया गया है, आपने एक एक्सपेरिमेंट किया है शुगर और वाटर का। ये आप अपने घर पे भी कर सकते हैं। आपको 100 एम एल वाटर लेना है एक बीकर में और उसके अंदर आप 50 ग्राम शुगर ऐड करना है। 100 एम एल वाटर फिल कर दिया है और मार्क कर दिया है पेन से कि यहाँ तक वाटर का लेवल है। उसके बाद 50 ग्राम शुगर वेट कर ली है। बीकर के अंदर आपको डालना है, स्टायर करना है ग्लास रोड की हेल्प से ताकि वो जल्दी से डिज़ोल्व हो जाए। डिज़ोल्व होने के बाद आपको शुगर क्रिस्टल या पार्टिकल डिसअपियर हो जाएंगे, क्योंकि वो वाटर के बीच में जो भी गैप प्रेजेंट थी उसके अंदर चले जाएंगे, इसलिए वो इनविजिबल हो जाएंगे। ये आपका शुगर वाटर सॉल्यूशन प्रिपेयर हो चुका है।
ये आपको दिखाई दे रहा होगा थर्ड बीकर में। तो हमने क्या किया है, सबसे पहले हंड्रेड एम एल वाटर लिया था और फिफ्टी ग्राम शुगर ली थी। तो इसमें आपको ये देखना है कि आपने जो पेन से मार्क किया है बीकर में, शुगर उसमें डाली, स्टायर किया और डिज़ोल्व होने के बाद भी जो वॉल्यूम था वाटर का वो सेम रहेगा, वो इंक्रीज नहीं होगा, जबकि उसमें आपने 50 ग्राम शुगर भी ऐड कर दी है, उसके बाद भी उसका जो लेवल है वो उसी मार्क तक रहेगा, वो इंक्रीज नहीं होगा। तो मीन्स क्या है कि no change in the volume of water on dissolving sugar in it. तो ये क्या बता रहा है आपको कि जो पार्टिकल्स हैं उनके बीच में स्पेस प्रेजेंट है, वाटर के पार्टिकल्स के बीच में स्पेस प्रेजेंट था। ये एच टू ओ है, इसके बीच में जो भी स्पेस था वहीं पर जाके आपके बॉन्डेड हो जाएंगे शुगर के पार्टिकल्स, इसीलिए वाटर का लेवल इंक्रीज नहीं होगा। तो ये एक्सपेरिमेंट प्रूव करता है कि पार्टिकल्स के बीच में स्पेस प्रेजेंट होता है। थर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स देखते हैं अब हम। The particles of matter are constantly moving. ये तो बहुत सिंपल सा एक्सपेरिमेंट है, आप सभी ने अपने डेली लाइफ में इसको ऑब्जर्व किया ही होगा। घर में हम पूजा घर में अगरबत्ती लगाते हैं, आपने सभी ने देखा होगा। यदि कहीं दूर या आपके दूसरे रूम में भी अगरबत्ती जलाई जाती है तो स्मेल आप फील कर सकते हैं, कहीं थोड़ी दूर दो मीटर, तीन मीटर, पाँच मीटर दूर भी आपको उसकी फ्रेगनेंस या स्मेल आपको फील हो जाएगी। तो ये प्रूफ करता है एक्सपेरिमेंट कि पार्टिकल्स मूव करते हैं या वो मोशन के फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। इसके अलावा आपने स्प्रे, स्प्रे का भी देखा होगा। स्प्रे आप एक रूम में करेंगे तो थोड़ी टाइम बाद, कुछ सेकंड के बाद भी आपको दूर खड़े होने के बाद भी उसकी स्मेल फील हो जाएगी। ने इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर में पोटेशियम परमैंगनेट का एक्सपेरिमेंट किया था। एक और देख लेते हैं हम कॉपर सल्फेट का। आपको टेस्ट ट्यूब में या बीकर में थोड़ा सा वाटर लेना है, उसके अंदर आपको कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल डालने हैं और स्टायर करना है उसे ग्लास रॉड की हेल्प से। तो थोड़े टाइम बाद आप देखेंगे कि जो वाटर था वो धीरे-धीरे ब्लू कलर में कन्वर्ट होने लग जाएगा और लास्ट में आपका पूरा सॉल्यूशन ही ब्लू कलर का हो जाएगा। तो ये प्रूफ करता है कि पार्टिकल्स या matter के पार्टिकल्स मूव करते हैं, कंटिन्यूसली मूव करते हैं या मोशन के फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं।
फोर्थ देखते हैं, the particles of matter attract each other. एक दूसरे को वो अट्रैक्ट करते हैं। आपको कोई भी सब्सटेंस सॉलिड फॉर्म में मिल रहा है तो वो इसी वजह से मिल रहा है कि पार्टिकल्स के बीच में अट्रैक्शन फोर्स होता है। जितना ज़्यादा अट्रैक्शन फोर्स होगा पार्टिकल्स उतने ही पास पास हो जाएंगे और यही डिसाइड करेगा कि पार्टिकल सॉलिड है, लिक्विड है या gas है। तो देखिए आपको यहाँ पर पिक्चर दिखाई दे रही होगी, ये एलम क्रिस्टल आपको दिखाई दे रहा है फर्स्ट पिक्चर में। इसमें क्या है कि जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है बिटवीन the particles, matter के पार्टिकल्स के बीच में, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। ये एक दूसरे को बहुत ज़्यादा फोर्स से अट्रैक्ट कर रहे हैं, इसलिए ये सॉलिड के फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है। यहाँ पर आपको ये एलम का क्रिस्टल दिखाई दे रहा है और इसको आपने यहाँ पर आपको सेकंड पिक्चर में ये दिखाई दे रहा है, एक पार्टिकल्स के फॉर्म में बताया गया है। उसके अलावा आप देख लीजिए स्कूल में चौक, चौक का पीस ले सकते हैं, आइस क्यूब ले सकते हैं, आयरन नेल्स ले सकते हैं। जब इन्हें हैमर की हेल्प से पीटा जाता है तो आपको क्या मिलेगा, जो चौक है वो बहुत ईजिली ब्रेक हो जाएगा, वैसे आइस क्यूब भी ब्रेक हो जाएगा और ये छोटे-छोटे पार्टिकल्स में टूट जाएंगे। जबकि जो आयरन नेल्स हैं उस पर आपको ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा क्योंकि उसके अंदर जो पार्टिकल्स हैं उनमें अट्रैक्शन फोर्स चौक के कंपैरिजन में ज़्यादा है, इसलिए उस पर आपको ज़्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फोर्स उनके अंदर प्रेजेंट होता है। तो इससे ये कंक्लूज़न निकलता है कि जो भी सॉलिड चीज़ें होती हैं उनमें अट्रैक्शन फोर्स मैक्सिमम होता है और गैसेस के अंदर मिनिमम होता है। एग्जाम्पल देख लेते हैं इसके लिए हम एक क्वेश्चंस का। What happen to the sugar when it dissolve in water? Where does the sugar go? What information do you get about the nature of matter from the dissolution of sugar in water? क्या होगा, अभी हमने एक एक्सपेरिमेंट किया है, जब भी हम शुगर को वाटर के अंदर डिसॉल्व करेंगे तो बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं, वो ब्रेक हो जाएंगे क्योंकि आपको सॉलिड के फॉर्म में मिलती है शुगर या क्रिस्टल के फॉर्म में। और because हमने ये देखा है कि वाटर के बीच में जो स्पेस होता है उसी के अंदर शुगर पार्टिकल्स मिक्स हो जाते हैं, इसीलिए क्या होगा कि जो लेवल है वो इंक्रीज़ उसका नहीं होगा। तो इससे क्या आपका जो थर्ड क्वेश्चन है उसका आंसर हो जाएगा the matter. Matter यानी कि आपका matter यहाँ पर किन दो चीज़ों से मिलकर बना है, शुगर और वाटर। तो ये छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बना है और इनके बीच में स्पेस होता है। तो वाटर के पार्टिकल्स के बीच में स्पेस था, वहाँ पर शुगर के पार्टिकल जाकर मिक्स हो जाते हैं।
अब हम देख लेते हैं कि इसका नेचर किस टाइप से होता है, रिजिड होता है या फ्लूइड टाइप का होता है। matter का जो नेचर है वो किस टाइप का होता है। तो इससे पहले हम देख चुके हैं डेफिनेशन। यदि आपको इससे रिलेटेड वीडियो देखना है तो आप Dangi Academy की प्लेलिस्ट में जाकर matter का क्लासिफिकेशन, solid का नेचर, liquid का नेचर और gas के नेचर का वीडियो आप देख सकते हैं। तो आप सभी को वैसे मालूम होगा solid की डेफिनेशन क्या होती है, liquid की क्या होती है और gas की क्या होती है। तो अब हमें रिजिड और फ्लूइड की टर्म्स में इसको समझना है। तो रिजिड का मीनिंग होता है अनबेंडिंग और इनफ्लेक्सिबल। जो चीज़ें हार्ड होती हैं, जिनमें फ्लेक्सिबिलिटी नहीं पाई जाती या जिनको बैंड नहीं किया जा सकता, उन्हें कहा जाता है रिजिड। और फ्लूइड का मीनिंग होता है कि वो मटेरियल जो ईजिली फ्लो हो सकते हैं, जिन्हें फील करने के लिए आपको किसी कंटेनर की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे कि वाटर हो गया, ऐसी चीज़ों को कहा जाता है फ्लूइड, जो ईजिली फ्लो होंगी किसी भी सरफेस के ऊपर। solid क्या हो जाएगा? जो solid है वो एक तरह से रिजिड होता है। Solid is a rigid form of matter. Matter का एक तरह से वो रिजिड फॉर्म होता है। हाँ, कुछ एक्सेप्शन होते हैं, बट मोस्टली जो solid होते हैं वो रिजिड होते हैं। और रिजिडिटी की वजह से ही जो solid होते हैं उनकी क्या टेंडेंसी होती है कि वो अपना शेप मेंटेन करके रख सकते हैं जब तक उनके ऊपर कोई आउटसाइड से फोर्स अप्लाई नहीं किया जाए। आप एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करेंगे तो उनका शेप चेंज हो जाएगा। तो ये फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स हो गया है solid का। जबकि जो liquid होते हैं उन्हें फील करने के लिए आपको किसी भी कंटेनर की रिक्वायरमेंट होती है, उनमें फ्लूडिटी का नेचर प्रेजेंट होता है। गैसेस के अंदर भी फ्लूडिटी का नेचर प्रेजेंट होता है, एज़ कंपेयर टू वाटर ज़्यादा होती है। इन्हें आप किसी भी वेसल्स में यदि फील करेंगे या किसी भी कंटेनर में, उनको आप क्लोज करके रख सकते हैं, बट जैसे ही किसी भी कंटेनर को ओपन करेंगे तो गैसें क्या होंगी, पूरे एनवायरनमेंट में एक्सपेंड हो जाएंगी। देखिए यहाँ पर आपको पिक्चर की हेल्प से दिखाई दे रहा होगा, ये solid है। आपने इसको किसी भी कंटेनर में फील किया तब भी उसका शेप वही था, उसके बाद उसको आपने किसी टेबल पे डाल दिया तब भी उसका शेप वही है, इसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं हुआ। जबकि यहाँ पर जो वाटर था आपने किसी ग्लास या किसी बीकर में डाला है तो liquid ने उसी का शेप ले लिया है, और यदि आप उसे किसी सरफेस टेबल के ऊपर डालते हैं तो वो फ्लो होने लगेगा, उसका शेप चेंज हो जाएगा। जबकि जो गैसेस थी वो क्या होंगी, यदि आप क्लोज वेसल्स के अंदर रखेंगी तब तक वो वहीं रहेंगी, लेकिन जैसे आप उसको ओपन कर देंगे तो वो पूरे एनवायरनमेंट में एक्सपेंड हो जाएंगी।
क्लासिफिकेशन देख लेते हैं हम। Classification of matter as solid, liquid and gas. तो पहले हमें देखना होगा इनकी फिजिकल स्टेट को, इसके बाद हम इनकी केमिकल स्टेट देखेंगे। solid, liquid और gas की फिजिकल स्टेट के बेसिस पर sugar, sand, iron, wood, rocks, minerals, ये सभी चीज़ें क्या हैं? solid हैं। जबकि water, milk, oil, kerosene, petrol, alcohol, ये सारी चीज़ें हैं liquid. Air, oxygen, hydrogen, carbon dioxide और स्टीम, ये सभी गैसेस हैं। तो यहाँ पर हमें एग्जाम्पल के थ्रू समझ में आ चुका है कि कौन सी चीज़ें solid हैं, कौन सी चीज़ें liquid हैं और कौन सी चीज़ें gas हैं। तो हमने थ्री स्टेट देख ली है matter की, solid, liquid and gas. अब हम एक एक की प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं कि solid की प्रॉपर्टीज़ क्या होगी, liquid की क्या होगी और gas की क्या होगी। तो पहले देखते हैं हम solid की property. Ice, wood, coal, stone and bricks, ये सब कॉमन एग्जाम्पल है, हमारे चारों तरफ हमें ईजिली विजिबल होते हैं। तो ये सारी चीज़ें हो जाती हैं solid. इनकी क्या क्या प्रॉपर्टी है? यदि आप किसी भी वुड को या आइस को या ब्रिक को लेकर आते हैं, ईंट को लेकर आते हैं, तो आपको किस टाइप की प्रॉपर्टी दिखेगी? आप ईंट कहीं से भी लेकर आइए, उसका जो शेप और साइज़ था और वॉल्यूम था वो ऑलवेज फिक्स रहेगा। तो solid है fixed shape and fixed volume. देखिए आपको दिखाई दे रहा है पिक्चर में। ये आप टेबल पे रखो, घर पे रखो, रोड पे रखो, कहीं पे भी रखिए, इसका शेप एंड वॉल्यूम फिक्स रहेगा। इसे आप कंप्रेस नहीं कर सकते। आप दोनों तरफ से इसे हाथों से दबाइए, क्या ये दब जाएगा? नहीं दबेगा। That means can not be compressed much. कुछ लिमिट तक कुछ solid को कंप्रेस किया जा सकता है, इसलिए हम ये कह सकते हैं कि can not be compressed much. Solid have high density because they are heavy, क्योंकि आप solid को उठा के लाएंगे आपको उनका वेट फील होगा, वो हैवी होते हैं, इसलिए उनकी डेंसिटी भी कैसी हो जाएगी? हाई हो जाएगी। Solid do not fill their container completely. आप क्या कीजिए कि ग्लास के अंदर किसी भी स्टोन के टुकड़े डालते जाइए, आपको वो कम्प्लीटली फील नहीं होगा, बीच बीच में उसके स्पेस प्रेजेंट होगा। तो कोई भी जो solid होता है वो किसी भी कंटेनर को कम्प्लीटली फील नहीं करता। यदि आप वाटर फील करके उसे फ्रीज़र में रखेंगे और फिर आइस क्यूब में कन्वर्ट करेंगे तो वो अलग बात हो जाएगी, बट यदि आप solid के फॉर्म से उसको फील करना चाहेंगे तो वो कम्प्लीटली फील नहीं होगा। Solid do not flow. आप जिस प्लेस पे उन्हें रख देंगे वो उसी प्लेस पे रहेंगे, वो मूव नहीं करेंगे, वो फ्लो नहीं होंगे। liquid की प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं। आपने वाटर देखा होगा, मिल्क देखा होगा, fruit juice, ink, groundnut oil, kerosene, petrol, ये सभी कॉमन एग्जाम्पल हो जाते हैं liquid के। इनका वॉल्यूम तो ऑलवेज फिक्स होगा। यदि आपने कोई एक लीटर वाटर लिया है तो आप उसे बॉटल में भरिए, किसी तपेले में भरिए या ग्लास में भरिए, उसका वॉल्यूम ऑलवेज वन लीटर ही रहेगा, बट उसका शेप उस कंटेनर के अकॉर्डिंग चेंज हो जाएगा। तो उनका कोई भी फिक्स्ड शेप नहीं होता है, उन्हें भी बहुत ज़्यादा कंप्रेस नहीं किया जा सकता।
लिक्विड की जो डेंसिटी होती है सॉलिड के कंपैरिजन में कम होती है बट गैसेस से ज़्यादा होती है। तो हम कह सकते हैं कि इनकी डेंसिटी मॉडरेट होती है। लिक्विड की डेंसिटी मॉडरेट डेंसिटी होती है और ये सॉलिड से कम डेंस होते हैं। ये कंटेनर को कम्प्लीटली फील नहीं करते हैं। Liquid do not fill their container completely. Liquid generally flow easily, easily flow हो जाते हैं। इसलिए हम कह रहे हैं कि लिक्विड कम्प्लीटली फील नहीं करते हैं क्योंकि हमने अभी sugar and water solution prepare किया था तो उस एग्जाम्पल के थ्रू हमें समझ में आ चुका है। अब देखते हैं हम गैस की property. Air, oxygen, hydrogen, carbon dioxide, nitrogen and steam, ये सभी कॉमन एग्जाम्पल हो जाएंगे हमारे गैस के। तो gases neither a fixed shape nor fixed volume. आपने देखा ही होगा ना तो उनका वॉल्यूम फिक्स है ना ही उनका शेप फिक्स है। आप जिस भी कंटेनर में उन्हें फिल करेंगे उसी के अकॉर्डिंग उनका वॉल्यूम और उसी के अकॉर्डिंग उनका शेप हो जाएगा। उन्हें कंप्रेस किया जा सकता है, उनके वॉल्यूम को कम किया जा सकता है। जैसे हम किसी बैलून में एयर भरते हैं, किसी बैलून के अंदर एयर फिल करते हैं तो उसे हम कंप्रेस कर सकते हैं। उनकी डेंसिटीज़ बहुत कम होती है क्योंकि उनका वेट भी बहुत कम होता है और जो गैसेस होती हैं वो कंटेनर को कम्प्लीटली फील कर देती हैं और ये ईजिली फ्लो हो जाती। Why solid, liquid and gas have different properties? क्यों होती हैं तीनों की अलग-अलग प्रॉपर्टीज़, एक जैसी क्यों नहीं होती हैं? तो इसका रीज़न मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता चुकी हूँ कि जो according to kinetic theory of matter particles क्या होते हैं, मोशन में प्रेजेंट होते हैं कंटिन्यूअसली। मोशन यानी कि kinetic energy, kinetic energy related होती है मोशन से या मूव करने से। और जो उन पार्टिकल्स होते हैं matter के, उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है। इन्हीं इस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को कहा जाता है inter particles force. Inter particles force कहा जाता है इसे। तो ये एक पार्टिकल्स हो चुका है और ये एक पार्टिकल्स, ये जितने ज़्यादा फोर्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे इसी को कहा जाता है इंटर पार्टिकल फोर्स। ज़्यादा इंटर पार्टिकल्स फोर्स होगा वो चीज़ें सॉलिड होगी, जिनमें थोड़ा कम होगा वो लिक्विड, और जिनमें ज़्यादा कम होगा वो सारी चीज़ें हो जाएंगी आपकी गैस। देखिए the space और डिस्टेंस बिटवीन the particles यही बता रहा है कि जिसमें ज़्यादा मैक्सिमम डिस्टेंस है वो हो जाएंगी गैस, जिनमें थोड़ा कम है वो लिक्विड, और जिनमें बहुत मिनिमम डिस्टेंस होगा वो सारी चीज़ें हो जाएंगी सॉलिड। दूसरा है फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फोर्स सॉलिड को प्रिपेयर करेगा। The amount of movement of particle या काइनेटिक एनर्जी ऑफ पार्टिकल्स। तो मूवमेंट होगा गैसेस के अंदर ज़्यादा, उससे कम होगा लिक्विड में और सबसे कम होगा सॉलिड में।
ये आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा होगा तीनों चीज़ों का अरेंजमेंट किस टाइप से है पार्टिकल्स का। solid चीज़ें, solid जो होते हैं वो क्लोजली पैक्ड होते हैं। स्ट्रक्चर में देखिए आप, इनके बीच में क्या है, गैप बहुत कम है, मिनिमम अमाउंट में इनके पार्टिकल्स के बीच में गैप है, जबकि liquid में थोड़ा ज़्यादा है और गैसेस में बहुत ज़्यादा हो। तो जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है पार्टिकल्स के बीच में, वो उनको एक दूसरे को होल्ड करके रखता है और उसी की वजह से उनकी पोजीशन भी फिक्स होती है। क्योंकि ये solid में बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए उनका शेप और उनकी पोजीशन फिक्स हो जाती है। solid जो होते हैं only vibrate about their fixed position, they can not move from one position to another. क्योंकि पार्टिकल्स के बीच में बहुत ज़्यादा फोर्स है, इसलिए वो एक प्लेस से दूसरी जगह मूव नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उनके बीच में strong force of attraction present होता है और मिनिमम काइनेटिक एनर्जी होती है। तीनों को स्ट्रक्चर देख लीजिए, इसी के कारण हम solid को कंप्रेस भी नहीं कर सकते, बहुत ज़्यादा हम इन्हें कंप्रेस नहीं कर सकते। बाकी प्रॉपर्टीज़ तो आप देख ही चुके हैं, आप पढ़ लीजिएगा तो आपको इजली ये समझ में आ जाएगा। आपने रबर बैंड देखा होगा, उसका जो शेप है उसको स्ट्रेच करने पर चेंज हो जाता है। They why do we call it a solid, फिर भी हम उसे solid क्यों कहते हैं? इसका ये कारण है कि जब तक हम उस पर एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई नहीं करेंगे उसकी शेप में कोई भी चेंजेस नहीं आएगा। यदि हम उसके ऊपर एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करते हैं तो उसका शेप चेंज हो जाता है और जैसे ही फोर्स को रिमूव किया जाता है वो अगेन उसके ओरिजिनल शेप में आ जाता है। Salt and sugar do not appear to have a fixed shape, then why do we call them solid? आप देखिए ये हमें फिक्स्ड शेप में नहीं दिखाई देते हैं, फिर भी हम इन्हें solid क्यों कहते हैं? आप देख सकते हैं ये ओरिजिनल फॉर्म में क्रिस्टल के फॉर्म में दिखाई देंगे, बट इन्हें बारीक पीस दिया जाता है, इसलिए जब भी हम किसी जार में उन्हें फील करेंगे तो उनका जो शेप है वो चेंज हो जाएगा, because हमने उनके ऊपर एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई कर दिया है। यदि हम उनके ऊपर एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई नहीं करेंगे तो वो भी हमें क्रिस्टल के फॉर्म में फिक्स्ड शेप में मिलेंगे। स्पॉन्ज आपने देखा होगा, स्पॉन्ज को हम ईजिली कंप्रेस कर सकते हैं, फिर भी हम इसे solid कहते हैं। So why do we call sponge a solid? ये सारे solid के एक्सेप्शंस हैं।
Because अभी जैसे मैंने आपको एक रबर बैंड का एग्जाम्पल बताया है, सेम वैसे ही जो स्पॉन्ज होता है उसमें बहुत छोटे छोटे पोर्स प्रेजेंट होते हैं जिनके अंदर एयर फिल होती है और जब हम उसके ऊपर एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करते हैं तभी हम उसे कंप्रेस कर सकते हैं। लिक्विड का देख लेते हैं हम। लिक्विड के अंदर भी जो पार्टिकल्स होते हैं वो पास पास होते हैं, but as compare to solid थोड़े से वो दूर होते हैं, सॉलिड की तरह बहुत ज़्यादा पास नहीं होते हैं। आप किसी भी कंटेनर में, किसी भी जार में उन्हें फील करेंगे तो वो उसका शेप ले लेंगे, बट जो उनका वॉल्यूम होता है वो ऑलवेज फिक्स होता है। तो liquid does not have a fixed shape but fixed volume. आप उन्हें कंप्रेस कर सकते हैं सॉलिड का कंपैरिजन में थोड़ा सा ज़्यादा, और उनकी जो डेंसिटी होती है वो gas की कंपैरिजन में थोड़ी सी ज़्यादा ही होती है और वो ईज़िली फ्लो हो सकते हैं। एक एग्जांपल देख लेते हैं हम to show that liquid do not have fixed shape but they have fixed volume. देखिए, आप एक लीटर वाटर ले लीजिए, इस बीकर में आपने भरा है, मार्क कर दीजिए, फिर उसी को आपने ग्लास में भर दिया, कॉनिकल फ्लास्क में भर दिया, फ्लैट बॉटम फ्लास्क में भर दिया, तो वाटर का वॉल्यूम तो ऑलवेज फिक्स है, बट उसका शेप क्या हो रहा है, उस वेसल्स या उस कंटेनर के अकॉर्डिंग चेंज होता जा रहा है। देख सकते हैं आप पिक्चर में, तो इसका कोई भी शेप फिक्स नहीं होता है। Gas देख लेते हैं हम। Gas के पार्टिकल्स एक दूसरे से बहुत ज़्यादा दूर दूर होते हैं एज़ कंपेयर टू सॉलिड और लिक्विड। देखिए, आपने बहुत बार एक्सपेरिमेंट किया होगा, किसी भी बैलून में एयर फिल की हुई होगी। इसके जो पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत वीक होता है, इसीलिए इन पार्टिकल्स के बीच में ज़्यादा स्पेस प्रेजेंट होता है और इनका कोई भी एक फिक्स ऑर्डर नहीं होता। ये डिसऑर्डरली, इनका कोई भी एक फिक्स ऑर्डर नहीं होता है अरेंजमेंट का, ये डिसऑर्डरली अरेंज्ड होते हैं सारे पार्टिकल्स, क्योंकि इनकी जो काइनेटिक एनर्जी होती है पार्टिकल्स की वो बहुत ज़्यादा हाई होती है और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नेग्लिजिबल होता है या ना के बराबर हम कह सकते हैं, because ये बहुत ज़्यादा कम होता है। और जब भी कि इसके ऊपर एक्सटर्नल प्रेशर अप्लाई किया जाता है किसी भी कंटेनर की वॉल पे जिसमें गैसेस को फील किया हो, सपोज़ आपने कोई बैलून ले लिया हो, तो उसे हम प्रेस कर सकते हैं। और ये जो गैसेस होती है जब भी किसी खाली कंटेनर के अंदर फील की जाती हैं तो ये पूरे कंटेनर में स्प्रेड हो जाती है और पूरा कंटेनर कम्प्लीटली फील हो जाता है।
और ये बहुत फास्ट मूव करती हैं। इनका कोई भी फिक्स्ड शेप नहीं होता है, ना ही कोई फिक्स्ड वॉल्यूम होता है। गैसेस की डेंसिटी बहुत लो होती हैं और ये ईज़िली फ्लो कर सकती हैं। इसके लिए हम एक एक्सपेरिमेंट देख लेते हैं कि इनका ना तो फिक्स्ड वॉल्यूम होता है और ना ही फिक्स्ड शेप होता है। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, ये दो टाइप के बलून हैं, दोनों का ही शेप अलग-अलग है। यहाँ पर दोनों के अंदर हमको क्या करना है, एयर फील करनी है। तो ये राउंड बलून है और ये लॉन्ग बलून है। तो यहाँ पर देखिए आप, दोनों के अंदर आपने एयर फील कर दी है। तो यहाँ पर ये समझ में आ रहा है कि ना तो गैसेस का कोई फिक्स शेप है और ना ही यहाँ इस चीज़ से तो हमें क्लियर हो गया कि इसका कोई फिक्स शेप नहीं है। आपने एयर ही फील करी थी दोनों में, लेकिन जिस टाइप का बैलून का शेप था उसके अकॉर्डिंग ही वो चेंज हो चुकी है। अब हमें ये देखना है कि जो गैसेस आपने ली हैं उनका क्या वॉल्यूम फिक्स है यहाँ पर। तो राउंड बलून है और लॉन्ग बलून है, इससे भी आपको ये कंक्लूज़न मिलेगा दोनों ही का ही वॉल्यूम यहाँ पर क्या है, डिफरेंट है। तो जो गैसेस होती हैं ना तो उनका कोई फिक्स वॉल्यूम होता है और ना ही फिक्स्ड शेप होती है। ये वॉल्यूम भी जिस कंटेनर में आप उन्हें फील करोगे उसके अकॉर्डिंग ही बना लेंगी। हमें ये देखना है कि solid liquid इन्हें हम कंप्रेस कर सकते हैं या नहीं। अभी तक हमने देखा है कि इन्हें हम कंप्रेस नहीं कर सकते, बट गैस को कंप्रेस किया जा सकता है ईजिली। तो उसके लिए भी हम एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू इसको समझ लेते हैं। सपोज आपने 100 एम एल ग्लास सीरीज ली है, देखिए आपको दिखाई दे रही होगी। The nozzle of syringe are closed by inserting them in separate rubber corks, separate rubber cork. इसको हमें क्या करना है, ये आपको दिखाई दे रही होगी, ये रबर कॉर्क है, इसमें आपने सीरीज लगा दी है, कॉमन सॉल्ट उसके अंदर भर दिया है, उसके ऊपर पिस्टन लगा दिया है और वेट रख दिया है, क्योंकि सॉल्ट क्या है, सॉलिड है। नेक्स्ट सीरीज में हमने भरा है लिक्विड यानी वाटर, और सेम कंडीशन उसके ऊपर भी अप्लाई करी है। थर्ड वाले में आपने भर दी है एयर। तो आप ये देखेंगे कि जब वेट रख रहे हैं हम तो इन दो चीज़ों को हम कंप्रेस नहीं कर पाए, बट जो एयर थी उसमें पिस्टन आपका काफ़ी नीचे मूव करता हुआ आ चुका है, यानी हम गैसों को कंप्रेस कर सकते हैं। ये इस पूरे एक्सपेरिमेंट के थ्रू आउट रिजल्ट आपको मिल जाएगा। आप इसको पढ़ लीजिएगा। तो इससे यही रिजल्ट निकलता है कि solid और liquid को कंप्रेस नहीं किया जा सकता, या बहुत ज़्यादा अमाउंट तक हम उन्हें कंप्रेस नहीं कर सकते। एक मिनिमम अमाउंट हम कह सकते हैं कि थोड़ा बहुत कंप्रेस किया जा सकता है। कुछ एक्सेप्शन है, सारे solid को तो हम कंप्रेस नहीं कर सकते, और liquid में भी यही कंडीशन आ जाएगी। But by applying external pressure we can easily compress gas. तो स्टूडेंट आज के लेक्चर में इतना ही। इस चैप्टर को कंप्लीट समझने के लिए नेक्स्ट वीडियो लेक्चर आप देखिएगा।